दोस्तों, बच्चा अडॉप्ट किए जाने का कॉन्सेप्ट और प्रचलन हिंदू लॉ में बहुत पुराने टाइम से रहा है। कोई भी निसंतान कपल या व्यक्ति अपना वंश आगे चलाने के लिए बच्चा गोद लेता था, लेकिन हिंदुओं में गोद लेने का जो प्रचलन था वो अपने परिवार से ही कोई बच्चा गोद लेते थे। हिंदुओं के अलावा अन्य धर्मों में गोद का कॉन्सेप्ट नहीं था। समय बदला, कानून बदले और वर्तमान समय की बात करें तो कोई भी धर्म का व्यक्ति गोद ले सकता है। काफ़ी ऐसे लोग जिनके बच्चे नहीं हैं गोद लेना चाहते हैं, लेकिन इससे रिलेटेड प्रोसेस का नॉलेज नहीं होने के कारण से वो ऐसा नहीं कर पाते। हमारे पास गोद की प्रोसेस से रिलेटेड काफ़ी सवाल आते हैं, इसलिए ज़रूरी लगा कि वीडियो के ज़रिए आप तक इसकी जानकारी पहुंचाई जाए। लेकिन इसके पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल vidhan ka Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर दें ताकि आप तक ऐसी ही लीगल जानकारियों के वीडियोस रेगुलर पहुंचते रहें। गोद लेने की प्रोसीजर क्या होगी, यही वो चीज़ है जिसके बारे में लोगों को जानने की ज़रूरत सबसे ज़्यादा पड़ती है। तो प्रोसीजर के हिसाब से गोद के दो टाइप्स पर विचार किया जाता है। पहला टाइप तो है Hindu adoption and maintenance act के अंतर्गत गोद। इसमें प्राय परिवार के ही किसी बच्चे को गोद लिया जाता है। गोद के टाइम पर पारिवारिक आयोजन भी किया जाता है और गोद हो जाने के बाद गोद का डॉक्यूमेंट भी रजिस्टर्ड करवाया जाता है। Hindu Adoption से रिलेटेड प्रोविजंस पर हमारे चैनल पर वीडियोज पोस्ट किए हुए हैं, आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के जरिए वो वीडियो देख सकते हैं। और दूसरा टाइप है गवर्नमेंट एजेंसी के जरिए गोद लेना। जी हाँ, अगर गोद परिवार या रिश्तेदार में से नहीं लिया जाता है तो India में आप केवल गवर्नमेंट एजेंसी के जरिए ही गोद ले सकते हो। इसके लिए सेंट्रल लेवल पर तो central adoption resources authority बनी हुई है, जिसको शॉर्ट में कारा भी कहते हैं, और हर स्टेट के लगभग हर जिले में adoption कोऑर्डिनेटिंग एजेंसीज बनी हुई हैं, जिनके अलग-अलग नाम हो सकते हैं। लेकिन कारा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की ही एक ब्रांच है जो बच्चों को गोद लेने की प्रोसीजर को रेगुलेट करती है। तो गोद लेने के लिए इच्छुक व्यक्ति या कपल को कारा या स्टेट की adoption कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी के पास अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। कारा में रजिस्ट्रेशन के लिए आप कारा की वेबसाइट पर जाकर ये काम कर सकते हो। तो गोद लेने के लिए पहला स्टेप तो ये हुआ कि गोद लेने वाले प्रोस्पेक्टिव एडॉप्टिव पेरेंट्स को एजेंसी के पास अपना नाम दर्ज करवाना होगा या रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। इसके बाद ऐसे पेरेंट्स की काउंसलिंग होती है। काउंसलिंग के बाद एजेंसी का काउंसलर उस व्यक्ति या परिवार की रिपोर्ट तैयार करता है जो व्यक्ति या परिवार गोद लेना चाहते हैं।
अगर उसकी रिपोर्ट सही है तो वेटिंग पीरियड शुरू हो जाता है। अब एजेंसी के पास जैसे ही गोद लेने के लिए कोई उपयुक्त बच्चा आता है तो एजेंसी वाले ऐसे प्रोस्पेक्टिव एडॉप्टिव पेरेंट्स को इन्फॉर्म करते हैं। यदि वो व्यक्ति या कपल उस बच्चे को गोद लेने के लिए अपनी स्वीकृति दे दें तो Adoption प्लेसमेंट एजेंसी और भावी माता पिता के बीच बच्चे के पालन पोषण से संबंधित एक एग्रीमेंट किया जाता है और बच्चा ऐसे भावी माता पिता को सौंप दिया जाता है। ध्यान रखिए, यहाँ पर गोद नहीं दिया गया है, केवल बच्चे को सौंपा गया है, क्योंकि Adoption प्लेसमेंट एजेंसी भी कोर्ट की परमिशन के बिना गोद नहीं दे सकती। बच्चे को भावी माता पिता के पास सौंप देने के साथ ही Adoption प्लेसमेंट एजेंसी की तरफ से किशोर न्याय बोर्ड में या सक्षम अधिकारिता के कोर्ट में बच्चे को गोद लेने की मंजूरी के लिए याचिका पेश की जाती है। काफ़ी स्टेट्स में इससे संबंधित ज्यूरिडिक्शन किशोर न्याय बोर्ड को है। काफ़ी जगह इसका ज्यूरिडिक्शन फैमिली कोर्ट या फिर सिविल कोर्ट को दिया हुआ होता है। तो जिस स्थान पर जिस कोर्ट का क्षेत्राधिकार है, उस कोर्ट से Adoption की परमिशन के लिए पिटीशन फाइल की जाती है और संबंधित कोर्ट अपने सेटिस्फेक्शन के बाद बच्चे को गोद लेने देने की मंजूरी दे देता है। कोर्ट से मंजूरी मिलने के बाद दत्तक माता पिता और एजेंसी की तरफ से सब रजिस्ट्रार ऑफिस में Adoption डीड रजिस्टर्ड करवाई जाती है, जिसके बाद बच्चे के बर्थ सर्टिफिकेट के लिए नए माता माता पिता आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर Adoption की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। दोस्तों, गोद लेने के बारे में अलग अलग स्टेट्स में दिशा निर्देश या फिर कोर्ट का ज्यूरिडिक्शन तो अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन प्रोसेस लगभग एक जैसा ही है। चूंकि गोद लेने के लिए रेगुलेटिंग सेंट्रल अथॉरिटी करती है, इसलिए कोई व्यक्ति देश के किसी भी स्टेट से बच्चा गोद ले सकता है। बस इसके लिए गोद लेने वाले व्यक्ति या पेरेंट की जांच पड़ताल उस स्टेट की एजेंसी करती है जिस स्टेट में गोद लेने वाला व्यक्ति या कपल रहता है। फिर जांच रिपोर्ट को उस स्टेट में भेज दिया जाता है जहां से गोद लिया जा रहा है। तो ये तो हुई Adoption की प्रोसीजर। अब देखते हैं ऐसे सवालों को जो कॉमनली पूछे जाते हैं। सबसे पहला सवाल एज के बारे में है। तो जिस बच्चे को गोद लिया जाता है वो मैक्सिमम पंद्रह साल तक का हो सकता है। दूसरी बात कि गोद लेने वाले व्यक्ति और बच्चे की एज में 21 साल का डिफरेंस होना जरूरी है। जहां तक बात पेरेंट्स की एज की है, तो अगर किसी कपल के द्वारा गोद लिया जा रहा है तो ऐसे पति पत्नी दोनों की एज कुल मिलाकर 90 साल से कम होनी चाहिए। और अगर कोई सिंगल पेरेंट गोद लेना चाहता है तो उसकी एज 30 से 45 साल के बीच में हो सकती है। फिर एक सवाल ये आता है कि जिन कपल को पहले से बच्चा है, क्या वो भी दूसरा बच्चा गोद ले सकते हैं? तो हाँ, गोद लिया जा सकता है, लेकिन यहाँ ये ध्यान रखने लायक है कि पहले से जो बच्चा है उससे विपरीत लिंग का बच्चा ही गोद लिया जा सकता है। यानी अगर किसी कपल को पहले से एक लड़का है तो वो किसी लड़की को गोद ले सकेंगे। अगर एक से ज़्यादा बच्चों को गोद लिया जा रहा है तो वो समान लिंग के हो सकते हैं।
इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि क्या कोई अकेली या तलाकशुदा महिला भी बच्चा गोद ले सकती है? तो हाँ, सिंगल लेडी भी गोद ले सकती है, लेकिन उसको अपनी डेथ होने की स्थिति में बच्चे का गार्जियन गोद के टाइम ही अपॉइंट करना होगा और अपनी पारिवारिक स्थिति का ब्यौरा भी देना होगा। दोस्तों, अगर पर्सनल लॉ की बात करें तो हिंदू लॉ में तो Adoption के लिए प्रोविजंस हैं, लेकिन मुस्लिम लॉ या गैर हिंदू लोगों के लिए Adoption का कोई क्लियर लॉ नहीं बना हुआ है। इसलिए नॉन हिंदू लोगों के लिए कंफ्यूजन रहता है कि क्या वो गोद लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो हाँ, गार्जियन एंड वार्ड एक्ट 1890 के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, बच्चा गोद ले सकता है। इस पर सुप्रीम कोर्ट का वर्ष 2014 का वर्डिक्ट भी है कि जुवेनाइल जस्टिस एक्ट में वर्ष 2006 में हुए अमेंडमेंट्स के अनुसार किसी भी धर्म के व्यक्ति को बच्चा गोद लेने का अधिकार है। इसके बाद काफी लोग पूछते हैं कि गोद लेने के लिए क्या कोई न्यूनतम आय की भी जरूरत है? तो कोई भी व्यक्ति या कपल जिसकी मंथली इनकम तीन हजार रुपए से ज्यादा है, वो बच्चा गोद लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। काफी लोग पूछते हैं कि शादी के कितने टाइम बाद बच्चा गोद लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए कोई स्पेसिफिक बार नहीं है, लेकिन गोद देने वाली एजेंसीज प्राय ऐसे कपल को प्राथमिकता देती हैं जिनकी शादी को पाँच साल हो गए हैं। बाकी एजेंसी के सेटिस्फेक्शन पर डिपेंड करता है। दोस्तों, काफी लोगों के मन में ये डर भी होता है कि वो बच्चा गोद लें, लेकिन उस बच्चे की हेल्थ कंडीशन सही नहीं हुई तो क्या होगा। तो इसके लिए प्रोविजन है कि आप बच्चा गोद लेने की स्वीकृति देने के पहले बच्चे का मेडिकल चेकअप एजेंसी के जरिए करवा सकते हैं। जो बच्चे काफी टाइम एजेंसी के पास रहते हैं, उनका चेकअप थोड़े-थोड़े टाइम पर एजेंसी के द्वारा करवाया भी जाता है। तो ये थे Adoption से रिलेटेड प्रोविजंस और प्रोसेस जो आपको जाननी चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हों या आप अपने किसी भी लीगल मैटर में डिस्कस करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हमारे चैनल के नंबरों पर कांटेक्ट करके हमारे लीगल एक्सपर्ट से बात करने के लिए कॉल बुक भी करवा सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। ऐसी ही यूजफुल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।